Hello and welcome friends, आईए देखते हैं कि MSWord को कैसे encrypt कर सकते हैं यह वीडियो password को encrypt करने का है तो इसको ध्यान से देखिएगा और I hope की वीडियो के लाश्ट तक आपको समझ में आ जाएगा छोटी सी वीडियो है, डबल क्लिक करके MS Access को उपन कीजिए यहां पर ऐसा इंटरफेस आएगा तो आपको यहां से design view चूज करना है मैं यहां पर लिख देता हूँ password ठीक है, चुकि हम password का ही यह प्रोग्राम लिख रहे है यह जो हम वीडियो बना रहे हैं यह password के उपर ही है यहां पर मैं लिख देता हूँ card number ठीक है card number तो यहां पर जैसे card number लिखूँगा यहां पर data type हम change कर देंगे data type क्या लेंगे, हम data type लेंगे number ठीक है और यहां पर जो हम इसके बाद हम password डालेंगे ठीक है तो यहां डाल दिया हमने password और यहां पर जैसे ही आएंगे तो data type हमको choose करना है, क्या text भी रहने दे सकते हैं हम ठीक है, input mask में आएंगे और यहां पर लिखना है आपको password ठीक है, और अब आपको क्या करना है, view पर click करना है जैसे यहां view पर click करेंगे, yes कर दीजेगा अब यहां card number डालते हैं, कोई भी card number हमने माली यह डाल दिया ठीक है, इसके बाद यहां पर आएंगे, तो अब यहां पर आते हैं password वाले column पर, तो अब यहां पर जैसे password लिखेंगे हम तो देखें, यह encrypted हो चुका है, encrypt करने के लिए क्या किया है, मैंने फिर आपको पता देता हूँ यहां view पर आए हम, design view पर गया है, और यहां input mask में आपको लिखना है password जैसे आप password लिखेंगे, यह फूरी तरह से encrypt हो जाएगा, देखें यहां पर encryption आ चुकी है और यहां पर हमको पासवर्ड वाला encryption मिल जाएगा, तो यहां पर जाकर के आप कोई भी password enter करियेगा, तो वो encrypted ही होगा, अब यहां से जैसे माली जे कुछ भी हमने enter किया, यहां पर आए, अब जैसे ही password enter करेंगे, तो यह encrypted होगा, तो यह तरीका है कैसे हम encryption कर सकते हैं MS Access पे ठीक है तो उमीद है कि ये बात समझ में आई होगी कि encryption कैसे कर सकते हैं ये छोटे छोटे वीडियो आपको एक बड़े software बनाने में काफी मदद करेंगे और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको शेयर कीजिए लाइक कीजिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो